दोस्तों, Banking Bandhu चैनल पे आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है realty home loan for plots. SBI कैसे plot loan देता है जबकि दूसरे बैंक plot loan नहीं दे पाते हैं। प्राइवेट बैंक हो या सरकारी बैंक हो, बहुत ही कम बैंक ऐसे हैं जो प्लॉट के लिए लोन देते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा यहाँ पे, कैसे SBI 15 करोड़ तक का प्लॉट के लिए लोन दे देता है। चलिए हम जानते हैं इसमें क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, आपको क्या-क्या खर्चा पड़ता है, क्या इसकी फैसिलिटीज़ हैं, क्या फीचर्स हैं, सब कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। बैंकों में, प्राइवेट बैंकों में H D F C, Axis, I C I C I plot खरीदने के लिए लोन देते हैं, बट सरकारी बैंकों में बहुत कम बैंक है ऐसे जो प्लॉट के लिए लोन देते हैं। SBI उनमें से एक है जो आपको प्लॉट खरीदने के लिए लोन देता है। उसका पर्पज़ क्या रहेगा? आपको प्लॉट तो खरीद ही सकते हैं आप, पर उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन कराने के लिए कितना समय मिलता है, चलिए देखते हैं। कौन एलिजिबल है SBI realty home loan के लिए? इंडिविजुअल्स जो 18 साल से ऊपर हैं और जिनकी एज 70 साल से नीचे है, वो सब plot loan SBI bank से ले सकते हैं और बहुत ही कम दरों पर। ये इसकी खास बात है कि कैसा लोन रहता है। ये टर्म लोन में मिलेगा आपको, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी नहीं मिलेगी, ये ध्यान देने वाली बात है। मैक्सिमम बोरोवर्स, ये हमेशा डाउटफुल रहता है कि कितने लोग मिलके प्लॉट के लिए कोई भी लोन ले सकते हैं। जी, जिन जिन लोगों के नाम आपके यहाँ टाइटल एग्जीक्यूट होगा वो सब लोग मिल सकते हैं, चाहे वो दो लोग हैं, तीन लोग हैं, चार लोग हैं, कितने भी लोग होंगे, इसमें आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो जितने लोगों के नाम टाइटल एग्जीक्यूट होगा वो सब लोग प्लॉट के लिए लोन ले सकते हैं। मिनिमम लोन अमाउंट पाँच लाख रुपए का रहेगा इस स्कीम के अंदर और मैक्सिमम पंद्रह करोड़ रुपए तक का। बड़े-बड़े शहरों में plots की कीमत आप समझ सकते हैं कि कितनी होगी, तो इसीलिए पंद्रह करोड़ तक का प्लॉट के लिए लोन SBI देता है। Rate Of Interest, मुद्दे की बात अब ये रहती है कि आपको Rate Of Interest क्या रहेगा। जो नॉर्मल होम लोन है और मैक्स गेन होम लोन है, हम यहाँ पे दो वो बातें डिस्कस करते हैं कि टर्म लोन के अंदर जो नॉर्मल होम लोन है उसको टर्म लोन बोलते हैं और मैक्स गेन जो OD Facility वाला होम लोन है उसको मैक्स गेन बोला जाता है। अगर आपका लोन तीस लाख रुपए से नीचे है, टर्म लोन है, तो सेवन पॉइंट टू जीरो का रेट आपको रहेगा और मैक्स गेन के अंदर सेवन पॉइंट फोर फाइव का। और अगर आपका लोन अमाउंट तीस से पिचहत्तर के बीच में है तो सेवन पॉइंट फोर फाइव का आपको नॉर्मल होम लोन लगेगा और मैक्स गेन की आपको Rate Of Interest लगेगी सेवन पॉइंट सेवन जीरो। ऐसे ही पिचहत्तर लाख से अगर आपको ऊपर है होम लोन, plot loan, तो ई बी आर मतलब आपको सात पचपन का रेट यहाँ लगेगा और मैक्स गेन के अंदर सात अस्सी का रेट आपको लगेगा।
plot loan के अंदर आपको मैक्सिमम टाइम पाँच साल के लिए मिलता है कंस्ट्रक्शन कराने के लिए। आपने आज प्लॉट खरीदा, आपको फ्यूचर में पाँच साल के लिए टाइम मिल जाएगा, जो मॉरेटोरियम पीरियड भी आप उसको बोल सकते हो या हनीमून पीरियड भी बोल सकते हो, आपको पाँच साल के अंदर अंदर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करना होगा। जी, in case of no construction at all आपका Rate Of Interest जो रहेगा, जो नॉर्मल आपको बैंक ने कमिट किया है उससे ज़्यादा लगेगा, क्योंकि plot loan में भी आपके लिए कंडीशन है कि आपको प्लॉट प्लस कंस्ट्रक्शन करना होगा, नहीं तो आपको कमर्शियल रेट चार्ज होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। हमने SBI के ऑलमोस्ट सभी प्रोडक्ट्स पे आपके लिए वीडियोस बनाई हैं। SBI के होम लोन्स के लिए, SBI के कार लोन्स के लिए, SBI के डिफरेंट प्रोडक्ट्स पे क्या-क्या Rate Of Interest है, क्या-क्या पेनल्टीज है, हमने सब तरीके की वीडियोस बनाई हैं। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके या SBI की प्लेलिस्ट में जाके इसमें देख सकते हैं कि कौन-कौन सी वीडियोस हैं और आप उनका फ़ायदा उठाइए। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियोस हैं और नॉलेजेबल हैं। Processing Fees इसमें क्या रहेगी? Point three five percent minimum आपको चार्ज लगेगा अगर दो हज़ार रुपये है तो, नहीं तो मैक्सिमम दस हज़ार रुपये का चार्ज इसमें लगेगा। जनरली ये वेव ऑफ रहता है। चार्जेस प्री क्लोजर और फोर क्लोजर, देखिए आपको यहाँ पे स्टैम्प ड्यूटी अपनी जेब से देनी होगी। अगर पीपीसी वेव है तब भी आपको जो चार्जेस हैं स्टैम्प ड्यूटी के आपको देने होंगे, टाइटल सर्च रिपोर्ट के आपको देने होंगे, वैल्यूएशन रिपोर्ट के आपको देने होंगे, क्योंकि ये चार्जेस ऐसे हैं जो बैंक भी आपके लिए खर्च करेगा। तो bank out of pocket expenses के नाम पे इनको आपसे ही लेता है, बैंक अपने आप से चार्जेस नहीं बियर करता है। पीपीसी चार्जेस वो होते हैं जो प्रपोजल प्रोसेस करने में बैंक वालों का समय जो लगता है उसके लिए आपके जो चार्ज रहेंगे वो जनरली वेव रहते हैं। उसके अपडेशन के लिए आप बैंक में पता कर सकते हैं कि क्या स्टेटस है जब आप लोन अप्लाई कर रहे हैं। प्री क्लोजर पेनल्टी, इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट में कोई पेनल्टी नहीं है। आप जब सैंक्शन लेटर देखेंगे तो सैंक्शन लेटर में आपको क्लियर हो जाएगा कि क्या चार्जेस हैं और क्या पेनल्टीज हैं। मैक्सिमम लोन अमाउंट आपको कितना मिलता है? पंद्रह करोड़ का हमने बता दिया, पर कभी भी बैंक आपको मैक्सिमम नहीं देता है क्योंकि आपकी लोन Eligibility नहीं बन पाती है। इसीलिए आपको पता होना चाहिए कि बैंक आपका लोन अमाउंट कैसे डिसाइड करता है। E M I N M I ratio, L T V ratio और कितना लोन आपने अप्लाई किया, तीनों में समझते हैं डिफरेंस क्या होता है। E M I N M I ratio मतलब अगर आपकी मंथली सैलरी पचास हज़ार रुपये है तो आपको अगर ई एन एम आई रेशो में आप तीन लाख से पाँच लाख के ब्रैकेट से ऊपर आ जाएंगे, मतलब पाँच से आठ के ब्रैकेट में आ जाएंगे, तो आपको फिफ्टी परसेंट आप अपनी इनकम का ई एम आई में दे सकते हैं, क्योंकि आपको पच्चीस परसेंट मतलब उसका आधा पच्चीस हज़ार रुपये में आपको घर भी चलाना है, बच्चों के स्कूल की फीस भी देनी है, आपको अदर एक्सपेंसेस जो रूटीन के रहते हैं वो भी करने हैं। तो ये आपका E M I N M I ratio का कॉन्सेप्ट रहता है। जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती है आप वैसे वैसे ई एम आई का पोर्शन बढ़ा सकते हैं।
लोन टू वैल्यू, आपको आपके घर की वैल्यू का या प्लॉट की वैल्यू का कितने परसेंट लोन मिलेगा। अगर वो आपके होम लोन की अमाउंट पिचहत्तर लाख है तो आपका एल टी वी रेशो सत्तर परसेंट तक रखा जाएगा। अगर लोन अमाउंट आपके पिचहत्तर लाख है तो एल टी वी रेशो कम हो जाएगा। देखिए, अगर आपने यहाँ हम प्लॉट लोन की बात कर रहे हैं, अगर आपने यहाँ पे सत्तर लाख रुपए तक का लोन लेना है तो आपको साठ परसेंट, सत्तर लाख रुपए तक के लोन में सॉरी सत्तर परसेंट आपको देना होगा, सत्तर परसेंट बैंक आपको देगी, बाकी आपको अपना कंट्रीब्यूशन देना होगा। जैसे अभी देखिए, अगर आपको बहत्तर लाख रुपए का लोन चाहिए तो उसमें प्लॉट की वैल्यू साठ लाख रुपए होगी। अगर आपका लोन की वैल्यू सपोज पिचहत्तर लाख रुपए आप मान के चल रहे हैं तो अब प्रोपोर्शनेटली आप एडजस्ट कर सकते हैं कि आपको कितना पोर्शन अपना देना होगा और बैंक कितना देगी। रिपेमेंट पीरियड 120 महीने मैक्सिमम आपको मिलता है इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के अंदर, 10 साल यानी कि। मॉरेटोरियम इसको नहीं मिलता है आपको क्योंकि आप पहले से प्लॉट खरीद रहे हैं और प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन के लिए आपको 5 साल का समय ऑलरेडी दिया जा रहा है, इसीलिए इसमें मॉरेटोरियम पीरियड नील, आपको कोई भी मॉरेटोरियम पीरियड नहीं मिलता है। डॉक्यूमेंट्स इसमें क्या क्या चाहिए आपको? Same complete application form, passport size photograph, PAN, Aadhaar, आपके आईटीआर, अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आपका बैलेंस शीट वगैरह, आपके जीएसटी रिटर्न्स की कॉपी, ताकि वो आप बैंक आपकी इनकम एसरटेन कर सके कि आप जो कमा रहे हैं, जो दिखा रहे हैं वो वाकई बुक्स में है, रिकॉर्डेड है या नहीं है। एसेट लाइबिलिटी स्टेटमेंट, आपके पास क्या एसेट्स हैं, रिकॉर्ड के लिए बैंक मांगता है, आपसे कोई गिरवी नहीं रखवा रहा है, कोई प्रूफ नहीं लेता है इसमें, तो ये सब चीज़ें आपको चाहिए होती हैं। डिसबर्समेंट ऑफ लोन, इस लोन की एक कंडीशन है, जैसे होम लोन के अंदर आपको पैसा दे दिया जाता है, कई बार आपके अकाउंट में दे दिया जाता है, कई बार बिल्डर को दिया जाता है, नहीं तो आपको रीइंबर्स कर दिया जाता है। यहाँ पे आपको डिसबर्समेंट ऑफ लोन मिलेगा पेमेंट टू सेलर ओनली, जिनसे आप प्लॉट खरीद रहे हैं केवल उन्हीं को पैसा जाएगा, आपको नहीं मिलेगा। नो बेनिफिट ऑफ टैक्सेस, यहाँ पे आप प्लॉट खरीद रहे हैं, अभी कंस्ट्रक्शन नहीं हुआ है, होम लोन के अंदर टैक्स के बेनिफिट्स होते हैं, प्लॉट लोन के अंदर कोई टैक्स बेनिफिट नहीं होता, इसीलिए इसको आप ध्यान से समझ लीजिए। कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन भी कर सकते हैं और ब्रांच वॉक इन भी कर सकते हैं, किसी ब्रांच में जाके भी पता कर सकते हैं, नहीं तो आजकल कस्टमर के नंबर्स अवेलेबल हैं, आप बैंक को फ़ोन कर सकते हैं, बैंक से आपके पास रिवर्ट कॉल आ जाएगा आपको प्रोडक्ट समझाने के लिए, आपकी सब जानकारी के लिए। ये जो हमने इन्फॉर्मेशन ली है स्टेट बैंक की साइट पे अवेलेबल है, योनो पे भी अवेलेबल है और आप ऑनलाइन ब्रांच में जाके भी इसके बारे में पता कर सकते हैं, वॉक इन ब्रांच में जाके भी पता कर सकते हैं, आपको सही सटीक जानकारी मिलेगी। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये प्लॉट लोन की वीडियो आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, इसे अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करिए ताकि आपके दोस्त भी अगर प्लॉट लोन लेने की सोच रहे हैं तो वो इस वीडियो का फ़ायदा उठा सके, अपना डिसीज़न अच्छे से ले सके। Thank you.